नमस्कार देवी और सज्जनों, आप सभी का स्वागत है कौन बनेगा करोड़पति में।
ठीक है।
नहीं यार, वीडियो में स्वागत है। और आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं FREE FIRE के आखिरी अपडेट के बारे में, मतलब इस साल के आखिरी अपडेट के बारे में।
ठीक है।
साथ ही साथ बात करेंगे FREE FIRE के अंदर अपकमिंग निकल के आने वाले नई इवेंट्स के बारे में, अपकमिंग ई स्पोर्ट्स अपडेट्स के बारे में, एंड बहुत सारी खबरें होने वाली, बहुत सारी बातचीत होने वाली है।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। एंड अगर तुम ये वीडियो शुरू से लेके एंड तक देखते हो तो भाई तुम्हारा मजा आने वाला है, तुम्हारा पूरा पूरा टाइम और डेटा वसूल होने वाला है।
ठीक है।
अभी वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं पहली खबर के साथ।
ठीक है। अरे बस कर भाई।
तो गाइस सबसे पहले बात करेंगे कुछ ई स्पोर्ट्स अपडेट्स के बारे में। और पहला अपडेट निकल के आ रहा है FREE FIRE वर्ल्ड सीरीज को लेकर के।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और ऐसा सुनने को मिल रहा है कि भाई FREE FIRE वर्ल्ड सीरीज जो अभी कैंसिल हुई है, जिसकी जगह पे एशियन चैंपियनशिप हो रही है, उसको नेक्स्ट ईयर कराया जाएगा 2022 में, वो भी मई के मंथ में। अब अगर देखो उस टाइम तक कोविड के केसेस और भी कम हो जाते हैं तो भैया लैन हमको देखने को मिलेगा और बहुत ज्यादा मजा आएगा। इंडियन टीम्स ट्रैवल करेंगी एंड वहां जाकर के घमासान युद्ध होगा। अभी इसके ऊपर पूरी कंफर्मेशन नहीं मिली है, बट ऐसा सुनने को मिल रहा है कि वर्ल्ड सीरीज अगले साल होनी ही होनी है। बाकी इसके अलावा गाइस एक और FREE FIRE ESPORTS UPDATE निकल के आया, वो निकल के आया भाई देखो वो अपडेट निकल के नहीं आया, वो कॉमन सी बात है, शायद काफी कम लोगों को पता होगी, मैं आपको बता देता हूँ। FREE FIRE के जितने भी टूर्नामेंट्स होते हैं उनको स्पेक्टेट किया जाता है FREE FIRE मैक्स के अंदर। वो आज से स्पेक्टेट नहीं हो रहा, वो बहुत पहले से स्पेक्टेट हो रहा है। बट प्लेयर्स के साथ Garena Free Fire रिसेंटली एक पोस्ट निकल के आया जिसके अंदर देखने को मिला, जो आपको स्क्रीन पर नजर भी आ रहा होगा, कि Garena Free Fire के कोई करंट प्लान नहीं है कि प्लेयर्स के मतलब मुंह पे थोपे भैया FREE FIRE मैक्स में खेलो खेलो, ई स्पोर्ट्स खेलना है तो FREE FIRE मैक्स में खेलो। देखो सबसे पहली बात क्या होती है ना, अगर FREE FIRE मैक्स के अंदर ऐसा टूल डाल देते कि भैया आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज नहीं कर रहे हो, कुछ ऐसी चीजें डाल देते भैया, कुछ ऐसे मॉड्यूल्स डाल देते कि भैया वो तुरंत डिटेक्ट कर ले कि कौन थर्ड पार्टी यूज कर रहा है, कौन यहाँ पे डीपीआई ज्यादा बढ़ा के खेल रहा है, तो हाँ ये चीज सच में वर्क करती। बट FREE FIRE मैक्स में भी ऐसा कुछ है नहीं, नॉर्मल FREE FIRE में भी ऐसा कुछ नहीं है। कई सारे प्लेयर्स के डिवाइस उतना ज्यादा कैपेबल नहीं होते FREE FIRE मैक्स के लिए। वैसे टूर्नामेंट्स में गेम ज्यादा ही लैग होती है, हाई पिंग जाती है। तो Garena Free Fire के कोई करंट प्लान नहीं है कि भैया को FREE FIRE मैक्स में ही जाके खेलना है प्लेयर्स को, ऐसा कुछ उनका करंट प्लान नहीं है। बट हो सकता है लैंड टूर्नामेंट्स हो, जितने भी लैंड टूर्नामेंट्स हो उनके अंदर जो डिवाइसेस प्रोवाइड कराए जाए वो अच्छे डिवाइसेस होंगे और उसके अंदर फोर्स किया जा सकता है कि भैया देखो FREE FIRE मैक्स में खेलना है तुमको। बट अभी Garena Free Fire के कोई करंट प्लान नहीं है, तो होप आप लोग भी खुश होंगे क्योंकि ज़्यादातर लोग तो खेलते नहीं FREE FIRE मैक्स में। कितने लोग खेलते हैं कमेंट करके जरूर से बताना। अभी चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ को। तो गाइस अभी हम लोग बात करते हैं इस साल के आखिरी अपडेट के बारे में। अब आप बोलोगे भैया अभी साल कहाँ खत्म हुआ है, 2021 तो बचा हुआ है, बट 2021 का अपडेट कुछ ही टाइम में आने वाला है और ये आखिरी अपडेट होने वाला है, इसको आप विंटर अपडेट भी कह सकते हो। एंड बात करेंगे तो इसका एडवांस सर्वर कुछ ही दिनों के अंदर स्टार्ट होगा और इसकी जो डेट बताई जा रही है वो बताई जा रही है एटीन्थ ऑफ नवंबर। तो एटीन्थ ऑफ नवंबर को आपको आपका एडवांस सर्वर मिलेगा, उसके एक दो वीक के बाद आपका पैच अपडेट आपकी गेम के अंदर आ जाएगा।
और इस पैच अपडेट के अंदर आपके नए कैरेक्टर्स आने वाले हैं, कुछ नया कोलैबोरेशन भी आने वाला है जो कि विंटर कोलैबोरेशन कहा जा रहा है। एंड साथ ही साथ पेट तो आता ही आता है एंड कई सारी नई चीजें आपको देखने को मिलेंगी। और ऐसा बताया जा रहा है कि इस बार का जो पैच अपडेट आने वाला है सच में एक स्नो अपडेट होगा, एक विंटर अपडेट होगा। मतलब मैप के ऊपर आपको कुछ टाइम के लिए, मतलब विंटर्स के दौरान या फिर इस पर्टिकुलर पैच अपडेट तक आपको मिलेगी स्नो। और बताया ऐसा भी जा रहा है कि इसके बाद जो हमारा स्प्रिंग सीजन स्टार्ट होगा, मतलब बसंत ऋतु जब स्टार्ट होगी तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा हमारे स्प्रिंग का थीम, मतलब पतझड़ की हवाएं, थोड़ा सा ऑरेंज थीम। तो यार अगर कुछ ऐसा आता है ना, मैं सच में बहुत ज्यादा खुश होऊंगा और ये मेरे दिल की मुराद होगी जो गरेना फुलफिल करेगा, क्योंकि भाई विंटर्स में विंटर्स, भाई स्नो पे स्नो एंड भाई सब कुछ हमें चाहिए कुछ वैसा ही जैसे सीजन चेंज होते हैं। होपफुली कुछ ऐसा ही और इससे बहुत सारे प्लेयर्स बहुत ज्यादा हैप्पी होंगे। अब आप लोग बताओ, क्या आप लोग भी रिक्वेस्ट कर रहे हो, क्या आप भी प्रे कर रहे हो कि आपको विंटर्स में स्नो देखने को मिले? मुझे ये बात कमेंट करके जरूर से बताना। एंड बाकी अभी चलते हैं हमारे नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो गाइस अभी हम लोग बात करते हैं एल्सा के बारे में, जो कैरेक्टर अभी तक Garena Free Fire के अंदर नहीं आया। पिछले साल से बात चल रही है नवंबर से कि भैया एल्सा अब आएगा, तब आएगा, तब आएगा, बट अभी तक नहीं दिया है Garena Free Fire ने। बट ये फाइल्स के अंदर हमें देखने को मिला था और एल्सा को Garena Free Fire जानबूझ के नहीं दे रही है, जस्ट because of ये कैरेक्टर आएगा तो बाकी सभी के सभी एक्टिव स्किल्स को मात दे देगा, क्योंकि जहां एल्सा ने किसी को शूट किया वहां एक्टिव स्किल पांच सेकंड तक एकदम साइलेंट हो जाएगी, खत्म हो जाएगी ना आप एचपी को ईपी में कन्वर्ट कर पाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता, मतलब ईपी को एचपी में नहीं कन्वर्ट कर पाओगे एंड ये सारी की सारी चीजें हो जाएंगी, जिससे एक्टिव स्किल एक तरीके से जीरो समझ लो। वहां क्रोनो की सेल खत्म, आलोक खत्म, यहाँ पे के कैरेक्टर खत्म, यहाँ पे वुकोंग खत्म एंड गेम के अंदर एक प्रॉपर डिप्स बैलेंस, मतलब पूरा पूरा गेम ही पलट जाएगा। और इसी वजह से Garena Free Fire एल्सा को नहीं दे रही है। बट अगर इन फ्यूचर एक्टिव स्किल जैसे अभी कमजोर की जा रही है, बट अगर इन फ्यूचर इनमें इंक्रीमेंट दी जाती है, कोई ऐसा बड़ा एक्टिव स्किल आता है, तो मेरे ख्याल से लगता है मुझे कि उसके कार्ट में कुछ ना कुछ Garena Free Fire Elsa type कुछ ना कुछ देगी। बट एल्सा को अभी दोबारा से मार्केट गर्मा गया है एल्सा को लेकर, क्योंकि जो आखिरी अपडेट होने वाला है इस साल का, उसमें बताया जा रहा है कि एल्सा को भी हो सकता है इंट्रोड्यूस किया जाए। बट मेरे ख्याल से गाइस मुझे लगता है कि नहीं हो सकता ऐसा, जस्ट एक मार्केट र्यूमर कह सकते हो भैया, आप ये कह सकते हो कि भैया र्यूमर्स आ रहे हैं, क्योंकि एल्सा को Garena Free Fire इतनी ईजी तो नहीं देगी, क्योंकि इतने लंबे टाइम से अगर रोक रखा है तो कोई पर्टिकुलर रीजन होगा। और अभी आपको पता है कि सभी की सभी एक्टिव स्किल के अंदर बैलेंस है, वहां क्रोनो की बात करें, वुकोंग की बात करें, अब ज्यादा कुछ नहीं चल रहा है। एक टाइम था क्रोनो और वुकोंग बहुत ज्यादा ओवर यूज हो रहे थे, उनका अब्यूज हो रहा था, बट अभी सभी चीजें बैलेंस है, तो एल्सा को देने का कोई सेंस नहीं बनता है। बट अगर ये मार्केट में न्यूज चल रही है तो मेरा काम था तुम्हें बताना, होपफुली तुम्हें समझ में आ गया होगा। और हो सकता है कि एल्सा के रिगार्डिंग मैं कुछ चीजें बताऊं आपको आने वाले टाइम पे, तो उसके लिए आप जुड़े रहो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत सारी कमाल के ऐसे अपडेट और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आने वाली है आप लोगों के लिए। अब जैसे कि Garena Free Fire ने 10 नवंबर मतलब कल से परगेटरी मैप को क्लैश स्क्वाड के अंदर दे दिया, जिससे मेरे जैसे लोग बहुत ज्यादा खुश हैं, क्योंकि भाई इस मैप की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट थी क्लैश स्क्वाड के अंदर। भाई ये मैप एक अलग ही फन एलिमेंट डाल देता है, बहुत सारे लोग खुश हैं इससे, बहुत अच्छा फीडबैक भी सुनने को मिला मुझे बाकी आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको ये मैप कैसा लगा परगेटरी का, ये हमारे क्लैश स्क्वाड के अंदर। भाई मुझे तो बहुत ज़्यादा मजा आ रहा है। और बस एक ही रिक्वेस्ट है, जो तीन चार दिन का आपने एक्सपेरिमेंट कर रखा है ये क्लैश स्क्वाड के अंदर लेके आ रखो, इसको परमानेंट करो। ऐसा रखो कि भाई चॉइसेस रखो भाई जो कोई भी खेलना चाहे वो बरमूडा हमारे क्लैश स्क्वाड रैंक खेल सकता है, कोई चाहे तो परगेटरी क्लैश स्क्वाड रैंक खेल सकता है। ऐसी चॉइसेस रखो इन दोनों के बीच में। बट भाई सच में बहुत ज़्यादा मजा आने वाला, होपफुली आपको ये इंजॉय कर रहे होंगे। बट ये बात असल में मुद्दा नहीं है, मुद्दा असल में ये है कि जैसे कि आपको पता है कि पुराने रियर आइटम्स गेम के अंदर वापस आ रहे हैं धीरे धीरे करके, उसी तरीके से उसी श्रेणी में, उसी श्रृंखला, उसी सीरीज के अंदर एक और पुराना आइटम दोबारा से गेम के अंदर अवेलेबल होने की बात बताई जा रही है कि Garena Free Fire एक आइटम जो रेयर था पहले उसको दोबारा देने वाली है, और वो होने वाला है स्क्रीन के सामने आपका ये कुछ कच्छा। तो भाई ये बहुत पुराना आइटम है, बहुत ज़्यादा रेयर है, एक टाइम पे बहुत ज़्यादा रेयर था, सिलेक्टेड बंदों के पास होता था, आज भी बहुत सिलेक्टेड बंदों के पास है। बट इसको Garena Free Fire दोबारा से देने की बात सुनने को मिली है कि बहुत ही जल्दी Garena Free Fire के अंदर ये दोबारा से वापस देखने को मिलेगा आपको एक इवेंट के अंदर। होपफुली किस तरीके से निकल के आता है। बट अब कोई भी चीज़ रेयर नहीं रहेगी है कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए, क्योंकि गाइस आपको बताना चाहूँगा जितने लोग सोचते हैं कि भाई देखो रेयर चीज़ रेयर नहीं रही, वो देखो आज नहीं रेयर रही जब सबके पास वो अवेलेबल हो चुकी है। बट आने वाले टाइम पे जब नए प्लेयर्स आएंगे गेम के अंदर तब क्या होगा भाई, वही चीज़ रेयर हो जाएगी। जैसे आपको पता होगा शराब जो होती है वो ताजी ताजी सही नहीं रहती है, बट जब वो पुरानी होती चली जाती है वो अपनी उसकी वैल्यू बढ़ती जाती है। उसी तरीके से सोना भाई आज के टाइम पे सस्ता है, बट आने वाले टाइम पे पॉपुलेशन बढ़ेगी, उसका रेट बढ़ता जाएगा, वो रेयर होता जाएगा। जिस चीज की क्वांटिटी कम होती है ना उस चीज की वैल्यू बढ़ती जाती है। पढ़ाई लिखाई कम करने मत लग जाना कि भाई हमारी भी वैल्यू बढ़ जाएगी, उससे कुछ नहीं होगा, घर वाले अलग घर से बाहर निकाल देंगे। बाकी इस बात को ध्यान में रखते हुए अभी चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ को। अच्छा भाई लोग, I hope आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक कर दिया होगा। अभी लास्ट में बोल रहा हूं तो जल्दी से जाके पहले वीडियो को लाइक कर दो, और अगर आपको ऐसी वीडियोस और भी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल पर डाल दो। देखो कर दोगे तो बहुत अच्छा लगेगा, दिल को सुकून मिलेगा। वैसे ही हम लोग वन मिलियन से बहुत दूर चल रहे हैं, वन मिलियन शायद लग रहा है कि अगले साल तक ही होगा, तो जल्दी से करवाओ इसी मंथ के अंदर। और यार एक छोटा सा अनाउंसमेंट देना चाहूंगा, देखो डेली वीडियोस मैं डाल रहा हूं, बट यार कुछ ऐसा खास रिस्पॉन्स नहीं आ रहा और मैं मेहनत पूरी कर रहा हूं, मेरी पूरी पूरी लाइफ में मतलब बहुत अलग चीज़ चल रही है, मतलब बहुत ज़्यादा काम रहता है मेरे को अलग से। उसके अलावा भाई यहाँ पे डेली वीडियोस भी बनानी होती है, कास्टिंग करनी होती है, तो थोड़ा सा मेरे लिए दिक्कत हो रही है। तो ऐसा रहेगा, एक दिन अपडेट वीडियो आएगी और एक दिन शॉर्ट आएगा। शॉर्ट के अंदर क्या आएगा, कुछ भी आ सकता है, फनी वीडियोस भी आ सकती हैं, मिस्टीरियस फैक्ट्स भी आ सकते हैं, और कुछ ना कुछ आपके लिए आता रहेगा। डेली वीडियोस आएंगी, बट एक दिन शॉर्ट और एक दिन फुल फ्लैश वीडियो। ये मेरे लिए थोड़ा ईजी होगा बनाना भी और करना भी, वरना यार डेली वीडियोस डालते डालते ना भाई थोड़ा सा अपने को भी ना मोटिवेशन नहीं मिल रहा है, क्योंकि व्यूज़ उस हिसाब से नहीं आ रहे, चैनल पे स्ट्राइक लगी पड़ी है, रेवेन्यू नहीं आ रही है। तो थोड़ा सा तुम लोग समझना, कॉपरेट करना, और होपफुली तुम सपोर्ट दिखाते रहोगे जो सपोर्ट दिखा रहे हो, जहां तक हम लोग यहां तक पहुंचे और ये प्यार देते रहो और आगे भी जाना है। तो तब तक के लिए गाइज अब मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो और शॉर्ट में, तब तक के लिए see you till then, bye bye और टाटा।